हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे टेस्टी एंड हेल्दी फ्राइड राइस तो आए देखते हैं हम इसे किस तरह बनाएंगे सबसे पहले हम पैन में टू स्पून ऑईल अड़ करेंगे और इसे अच्छे से गरम होने देंगे तो लीजी हमारा ऑईल अब गरम हो गया इसमें हम गार्लिक आड़ करेंगे गार्लिक का फ्रेवर फ्राइड राइस में बहुत अच्छा आता है इससे लाइट गोल्डन होने तक प्राइड करेंगे देखिए इसका कलर चेंज होने लग गया अब इसमें चॉप्ट ओनियन एड़ करेंगे और इसे भी फ्राइड करेंगे अब इसमें हम वन बाउल कैप्सिकम एड़ करेंगे साथ साथ फ्राइड करते रहेंगे वन बाउल बीन सेट करेंगे वन बाउल कैरट सेट करेंगे और फ्राइड करते रहेंगे वन बाउल मश्रूम यहां आप अपनी चॉइस की वेजटेबल भी यूज़ कर सकते हैं इसे एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम तक हम फ्राई करते रहेंगे देखी वेजेटेबल्स का कलर बहुत अच्छा आ रहा है अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नम्मक आड़ करेंगे और इसे फ्राई करते रहेंगे देखिए vegetables fry हो गई है अब इसमें boiled rice add करेंगे और इसे अच्छे से हम mix करेंगे ताकि सभी vegetables rice में mix हो जाएं आज कल कि बच्चे green vegetables नहीं खाते तो इस तरह से हम flavor से उनको खिला सकते हैं अब इसमें शेजवान चट्टनी डालेंगे यह spicy होती है इसे आप टेस्ट के according डाल सकते हैं tomato sauce डालेंगे और इसे mix करेंगे अब इसमें थोड़े color के लिए one spoon soya sauce डालेंगे और इसे high flame पे fry करेंगे rice को अच्छे से fry करेंगे अब इसमें black pepper डालेंगे और एक मिनट के लिए हम rice को fry करेंगे तो लीजिए हमारे fried rice ready है आप इन्हें गर्मा गर्म सर्फ कीजिए प्लीज मेरे चैनल को like कीजिए share कीजिए और comment कीजिए उंड़ और एक मिन्छास कीजिए